नमस्कार दोस्तों, gk sansar में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो सेशन में हम सब indian polity यानी भारतीय राजव्यवस्था से क्वेश्चन देखेंगे और इसमें हम आप सभी के लिए लेकर आए हैं 40 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। और ये हमारा पार्ट वन होगा, इसके बाद हम पार्ट टू देखेंगे, उसमें भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और indian polity के अंतर्गत आज हम सब देखने वाले हैं संविधान सभा से क्वेश्चन। ठीक है, आज का जो हमारा सेशन होगा संविधान सभा पर आधारित होगा और इन्हीं से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, 1922 ईस्वी में निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह उद्गार व्यक्त किया गया कि भारतीय संविधान जो है भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा? तो यह है महात्मा गांधी। आपको बता दें महात्मा गांधी ने 1922 में यह व्यक्त किया कि जो हमारा संविधान होगा वो भारतीयों की इच्छा अनुसार होगा। क्वेश्चन नंबर टू है, 1924 ईस्वी में किसके द्वारा ब्रिटिश सरकार से यह मांग की गई कि भारतीय संविधान के निर्माण के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए? तो ये जो मांग किया गया था वो किया गया था मोतीलाल नेहरू के द्वारा। और मोतीलाल नेहरू जो थे एक अच्छा वकील थे और ये जवाहरलाल नेहरू जो हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री थे उनके पिता थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, संविधान सभा के विचार का औपचारिक रूप से प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया? तो यह किया गया था दोस्तों एम एन रॉय के द्वारा। आप इन सब प्रश्नों को एक बार जरूर नोट डाउन कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, संविधान सभा को किसने मूर्त रूप प्रदान किया? तो मूर्त रूप की जब बात आती है दोस्तों ये किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। क्वेश्चन नंबर फाइव है, कांग्रेस ने किस वर्ष किसी प्रकार के बाह्य हस्तक्षेप के बिना भारतीय जनता द्वारा संविधान के निर्माण की मांग को लेकर प्रस्ताव पारित किया था? तो यह किया गया था 1936 में, 1936 में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, 1938 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की थी? तो ये जो मांग की गई थी वो किया गया था जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेवन है, वर्ष 1942 में किस योजना के तहत यह स्वीकार किया गया कि भारत में एक निर्वाचित संविधान सभा का गठन होगा जो युद्धोपरांत संविधान का निर्माण करेगी? तो ये किया गया था क्रिप्स योजना के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर एट है, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह सौ पंचानवे में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई? तो ये किया गया था बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। क्वेश्चन नंबर नाइन है दोस्तों, भारत की संविधान सभा गठित करने का आधार क्या था? तो जो आधार रखा गया था वो कैबिनेट मिशन प्लान 1946 जो था इसके अंतर्गत किया गया, इसी को आधार बनाया गया। क्वेश्चन नंबर टेन है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई?
तो यह किया गया था कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत। अभी जस्ट हम लोगों ने डिस्कस किया इसके बारे में। क्वेश्चन नंबर 11 है, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग कहां पर हुए अधिवेशन में रखी गई? तो जो फैजपुर का जो अधिवेशन हुआ था उसी में इस गठन करने की मांग रखी गई। क्वेश्चन नंबर 12 है, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य होने थे? तो जो रखा गया था वो रखा गया था 389। ठीक है, आप याद रखिएगा, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल जो सदस्य होने थे उनकी संख्या थी तीन सौ नवासी, three eighty nine. Question number 13 है, प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार होना निश्चित हुआ था? तो जो उनकी विभाजन होना था वो जो रखा गया था वो था ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बानवे प्रतिनिधि, उसके बाद देसी रियासतों के तिरानवे प्रतिनिधि और उसमें मुख्य कमिश्नरी क्षेत्र के चार प्रतिनिधि, इन सभी को मिलाकर रखा गया था। यानी ऑप्शन डी जो है सभी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 14 है दोस्तों, संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए दो सौ बानवे सदस्यों का निर्वाचन होना था, इनमें से कांग्रेस के कितने प्रतिनिधि निर्वाचित होकर आए? तो जो उनकी संख्या थी वो थी 208। क्वेश्चन नंबर 15 है, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? तो उस वक्त जो उनकी संख्या थी वो थी दो सौ निन्यानवे। क्वेश्चन नंबर 16 है, संविधान सभा पुनर्गठित में देसी रियासतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो उनकी संख्या थी 70 यानी 70। क्वेश्चन नंबर 17 है, पुनर्गठित संविधान सभा में विभिन्न प्रांतों के लिए कितने प्रतिनिधि थे? तो उनकी जो संख्या थी दोस्तों वो थी दो सौ उनतीस। क्वेश्चन नंबर 18 पे आते हैं, कैबिनेट मिशन योजना के अंतर्गत संविधान निर्मात्री परिषद में प्रत्येक प्रांत की आवंटित सदस्य संख्या निर्धारित करने के लिए एक प्रतिनिधि कितनी जनसंख्या के अनुपात में था? तो जो अनुपात रखा गया था वह रखा गया था 10 लाख व्यक्ति के आधार पर। क्वेश्चन नंबर 19 है, संविधान सभा के सदस्यों को निम्न में से किसने प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया? जो संविधान सभा के सदस्य थे उन्हें किसके द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किया गया? तो यह किया गया था प्रांतों के विधानसभा के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 20 पे आते हैं, संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधित्व जो है सबसे अधिक था? तो वह था आपका संयुक्त प्रांत। क्वेश्चन नंबर 21 पे आते हैं, संविधान सभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो जो भाग नहीं लिया था वो था हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर 22 है, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था।
कहां से हुआ था दोस्तों? तो आपको बता दें उनका जो निर्वाचन हुआ था वो पश्चिम बंगाल से हुआ था, वेस्ट बंगाल से, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 है, मुस्लिम लीग ने किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया? तो उसके पीछे जो रीजन था वो था मुस्लिम लीग मुस्लिमों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहता था और ऐसा नहीं था, इस वजह से उन्होंने बहिष्कार किया था। क्वेश्चन नंबर 24 है, संविधान सभा का चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ? जो चुनाव का आधार था वह था वर्गीय मताधिकार। क्वेश्चन नंबर 25 पे आते हैं, संविधान सभा के सदस्य प्रतिनिधि थे, तो वो थे आपके जनता द्वारा अप्रत्यक्ष निर्वाचित सदस्य। क्वेश्चन नंबर 26 है, भारतीय संविधान निर्मात्री सभा जो है किसके द्वारा चुनी गई? तो जो चुनने का काम किया वो प्रांतीय विधान सभाओं द्वारा परोक्ष रूप से अनुपातित प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा चुनी गई थी, यानी option B. Question number 27 पे आते हैं, भारतीय संविधान को किसने बनाया? तो जो हमारा संविधान है दोस्तों, आप सभी को पता है किसके द्वारा बनाया गया है, तो संविधान सभा के द्वारा बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर 28 है, संविधान सभा के लिए चुनाव कब संपन्न हुए? तो जो चुनाव संपन्न हुआ था वो हुआ था 1946 में, 1946 में। क्वेश्चन नंबर 29 है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना कब हुई? तो ये काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, इसे आप नोट डाउन कीजिएगा। 29 का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा 9 दिसंबर 1946। क्वेश्चन नंबर 30 है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो प्रथम अधिवेशन की जब बात आती है तो ये हुआ था दिल्ली में, जो हमारे देश की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर 31 है, संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो यह किया गया था सच्चिदानंद सिन्हा के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 32 है, संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। तो पहला सत्र जो हुआ था दोस्तों वो हुआ था आपका 9 दिसंबर 1946 को। क्वेश्चन नंबर 33 है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे, अस्थायी अध्यक्ष और अस्थायी अध्यक्ष में अंतर होता है। तो मैं बता दूं, अस्थायी अध्यक्ष जो थे संविधान सभा के वह थे आपके सच्चिदानंद सिन्हा जी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 34 है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? देखिए अभी अस्थायी अध्यक्ष की बात की हमने, वो थे सच्चिदानंद सिन्हा, और जो अस्थायी अध्यक्ष थे वह थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, जो कि हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर 35 है, 11 दिसंबर 1946 को किसे संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था? तो यह चुना गया था दोस्तों डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, और हम ही, हम लोगों ने अभी जस्ट डिस्कस भी किया कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे, ठीक है। इन्हें कब चुना गया था? तो 11 दिसंबर 1946 को। 36 नंबर है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो यह थे आपके वेगनल नरसिंह राव। वेनेगल नरसिंह राव जो थे यह संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार थे।
क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, संविधान सभा के चुने हुए अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो मैं बता दूं फिर से, देखिए किस तरह से क्वेश्चन को सिर्फ इंटरचेंज किया जा रहा है, थोड़ा सा मॉडिफिकेशन साथ आपसे पूछा जा रहा है जहां पे आप फंस सकते हैं। लेकिन आपको बता दें अस्थायी जब बात आएगी तो वहां पे आ जाएंगे सच्चिदानंद सिन्हा, और अस्थायी अध्यक्ष की जब बात होगी संविधान सभा की तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ही होंगे, यानी ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर होगा। थर्टी एट नंबर है, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा का सदस्य नहीं था? तो इन चारों ऑप्शन में से जो नहीं था वो था एच एच बेग, ठीक है, के एम मुंशी, एन गोपाल स्वामी अयंगर और टी टी कृष्णमाचारी जो हैं ये सब थे संविधान सभा के सदस्य, लेकिन एच एच बेग नहीं थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, संविधान के विभिन्न पहलुओं के अध्ययन हेतु संविधान सभा ने कितनी समितियां नियुक्त की थी? तो इसकी जो संख्या थी दोस्तों वो थी तेरह, ठीक है, तेरह समितियां गठित की गई थी जो कि विभिन्न पहलुओं का अध्ययन कर संविधान सभा को अपनी रिपोर्ट दे दी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे आते हैं, संविधान सभा के प्रारूप यानी मसविदा जो थी समिति की नियुक्ति कब की गई? तो यह किया गया था आपका उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी ऑप्शन सी। तो इस तरह से हमारा फोर्टी क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हुआ और इसी के साथ हमारा पार्ट वन भी यहाँ पे कंप्लीट होता है। तो पार्ट टू में हम सब देखेंगे इंपॉर्टेंट फोर्टी क्वेश्चन जो कि आपके सभी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो दोस्तों अगर आपको पसंद आया सेशन तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इसी तरह की यूजफुल वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लेंगे, तभी आप सभी तक लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन जो है पहुंच पाएगी। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।